स्वागत है आपका all India Anganwadi news channel में। दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप SACCHI KHABRE पाना चाहते हैं दोस्तों, आंगनबाड़ी की हो या अन्य कोई खबरें, तो दोस्तों यहां से चैनल को अपने सब्सक्राइब कर लें और अपनी नोटिफिकेशन बेल भी दोस्तों ऑन कर लें ताकि आपको हर अपडेट।
यहां पर आप देख सकते हैं आंकड़े की अगर बात कर ली जाए तो आंगनबाड़ी और सहायिका बहनों का अगर मैं आंकड़ा आपको बताऊं तो 19,000 बहनें वहां पर हैं और 5 सदस्य हर घर में होते ही हैं। तो आप समझ जाइए 19 जब हर घर में यानी कि 5 सदस्य अगर होंगे और 19,000 बहनें हैं तो 95,000 संख्या हो गई। और साथ में सेविका सहायिका जो हमारी रसोईया वगैरह है 14,000 शायद उनकी संख्या लिखी हुई है, 5 सदस्य उनके भी हो गए और 70,000 वो हो गए। 1,65,000 बहनें यानी कि वोट जो हेमंत सोरेन के हैं वो उनके पक्ष में आए और किसकी बदौलत आए? आंगनबाड़ी बहनों की बदौलत आए। तो यहां पर साथ में और कहना चाहूंगा, हेमंत सोरेन भाई आए थे धरने पर, उन्होंने बहुत कुछ कहा था, अभी उसके बारे में भी मैं जिक्र करूंगा। मैं चाहता हूं यह वीडियो हमारा हर एक राज्य में उछलता कूदता जाए, इधर से उधर शेयर किया जाए, ताकि हर राज्य में जो सत्ता में बैठी सरकारें हैं उनको सोचना चाहिए कि जैसे सत्ता आंगनबाड़ी बहनों ने झारखंड में जो है पलट के रख दी, ऐसे ही आपके राज्य में भी पलट सकती है यदि उनकी मांगों को आप अनदेखा करते हैं, साथ में उनको धोखा देते हैं। सबसे बड़ा धोखा उत्तर प्रदेश में भाजपा सरकार दे रही है और उत्तराखंड में अभी एक महीना होने को आ रहा है, वहां के मुख्यमंत्री जरा भी दिलचस्पी नहीं दिखा रहे, चुपचाप बैठे हैं शांतिपूर्वक। तो ये सब कुछ बहनें कब तक सहे? यहां पर देख सकते हो हेमंत सोरेन की नई पूंजी है ये लोग, तो खुद सोचिए सत्ता में लाई है तो अब यहां पर हेमंत सोरेन भाई को अपना फर्ज निभाना चाहिए। तो यहां पर उम्मीद भी करता हूं वो आगे इस काम को बढ़ावा देंगे। एक लिखा है कि एक तरह से कहा जाए तो ये लोग जो है इतने 8,65,000 जो है पारा शिक्षक, आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाएं तथा रसोईया परिवार आज हेमंत सोरेन की पूंजी के रूप में उभर कर आए हैं। दरअसल इनकी जो है गाथा तो उसी जो है समय जो है लिखी जाने लगी थी जब पारा शिक्षकों ने आंदोलन किया। आंदोलन के क्रम में पारा शिक्षकों को लाठियां भी खानी पड़ी। सेम कंडीशन हमारी आंगनबाड़ी बहनों के साथ में हुई थी। अब मैं चलता हूं आप लोगों को सीधा उन तस्वीरों की ओर दिखाते हुए जहां पर मैं कहना चाहूंगा कुछ तस्वीरें हैं जो धरनों के हमारे पास वीडियो। 31 अगस्त का वो दिन था जब SUDHANSHU PATEL चैनल पर, यूट्यूब पर सर्च करिए SUDHANSHU PATEL चैनल, 21 अगस्त को हमने वीडियो डाला था, जिसको देखना आता है जाकर के देख सकता है। उसमें मैंने दिखाया था बहुत अच्छे तरीके से हर एक समस्या को, हर एक वीडियो को डेली की कवरेज मैंने दिखाई all India Anganwadi news channel और SUDHANSHU PATEL चैनल दोनों चैनलों पर, ताकि हमारी बहनों की आवाज पूरे देश में गूंजे। और मैं धन्यवाद और शुक्रिया अदा उन बहनों का भी करना चाहता हूं जो अन्य अन्य राज्यों से थी और खुलकर के हमारी झारखंड की बहनों का भी उन्होंने सपोर्ट किया। हम इसीलिए चाहते हैं कि हमारी सभी बहनें पूरे देश की एक साथ मिलकर के कंधे से कंधा मिलाकर के आगे बढ़े, एक दूसरे के सुख दुख में भागीदार बने। यहां पर मैंने बताया था कि रात में बारिश में भीगती हैं, दिन में धूप में जलती हैं, देखिए आंगनबाड़ी बहनें धरने में कैसे रहती हैं। ये एक वीडियो था हमारा जिसको 4903 लोगों ने देखा था, 215 लोगों ने लाइक किया, वहीं 14 लोग ऐसे थे जो डिसलाइक करके चले गए, जो पता नहीं क्यों जलते हैं। तो ये तो चीजें हो सकती है, कुछ यूट्यूबर भी हो सकते हैं। आगे मैं कहना चाहूंगा एक अगला वीडियो आया था कि बहनों क्या आपका दिल नहीं कहता, 16 दिन से भूखी प्यासी थकी हारी अपनी इस बहनों की हम सब मदद करें। ये उस लिए था कि जब आप देख रहे हैं कितनी ज्यादा संख्या में हमारी बहनें वहां पर बैठी हैं, धरने में जब बैठी थी तब हमने उनको आह्वान किया था, बुलाया था धरने पर कि बहनों वहां पर जाइए, सब कुछ होगा, यूनियन वहां पर आपका इंतजार कर रहा है, यूनियन से जुड़ी हुई बहनें इंतजार कर रही हैं, उनका साथ देने के लिए घरों से निकलिए, तभी विरोध होगा। तब ये 2-2 3-3 महीने हमारा धरना चलता रहा। आगे आपसे कहना चाहूंगा एक और 9 सितंबर को वीडियो था, ऐसे बहुत से वीडियो है, ऑल इंडिया पर भी आप सर्च करिए, ये जितने वीडियो हैं ये SUDhanshu PATEL सिर्फ एक चैनल के मैं दिखा रहा हूं, बाकी ऑल इंडिया पर तमाम वीडियो डेली के सुबह शाम दोपहर के पड़े होंगे, तो आप खुद सोच सकते हैं 3 महीने में कितने सारे वीडियो हमने दिखाए हैं। यहां पर कहना चाहूंगा एक महीने से धरने पर कैसे रात काटती हैं बहनें, देखिए वीडियो को शेयर करके बहनों की मदद करें। ये हमने वीडियो एक और डाला था जिसको जो है काफी बहनों ने देखा, 6632 बहनों ने। आगे आप देख सकते हैं आंगनबाड़ी सहायिका बहनों ने मानदेय के लिए आज धरने पर थाली लेकर भीख मांगकर धरना प्रदर्शन किया था, उसके संबंध में भी हमने 13 सितंबर को यह वीडियो डाला था, आप देख सकते हैं। तो हर एक चीज को बेहतर तरीके से हमने दिखाया। आगे आप देख सकते हैं एक वीडियो आया था हमारे द्वारा जिसमें जो है हेमंत सोरेन भाई आने वाले थे, बहनों के ऊपर जो लाठीचार्ज हुई थी उसका बदला लेने के लिए वो बाद में आए, लेकिन उससे पहले हमारी बहनों की जो तबीयत खराब हुई थी, भूख हड़ताल पर बैठी थी, तबीयत खराब हो रही थी, बराबर तबीयत बिगड़ रही थी, जिसके संबंध में हेमंत सोरेन जो मुख्यमंत्री पहले के थे, अब तो सत्ता में आ चुके तो वर्तमान के हो गए, पहले जब वो सत्ता से बाहर थे, जब रघुवर दास सरकार थी, तब जाकर के उनका विरोध में हमारी बहनों का साथ देने आए थे हेमंत सोरेन। उन्होंने कहा था अगर आंगनबाड़ी माताओं बहनों को कुछ हुआ तो मैं रघुवर दास सरकार की ईंट से ईंट बजा दूंगा, और आज ईंट से ईंट बच चुकी है रघुवर दास सरकार की, और यहां पर उनका सहयोग आंगनबाड़ी बहनों ने हेमंत सोरेन भाई का दिया है। अब उम्मीद करता हूं हेमंत सोरेन भाई भी अपनी इन समस्याओं को लेकर के हमारी बहनों को और आगे बुलाएंगे वार्ता के लिए और उनकी समस्याओं को सुनेंगे। मैं ये कहना चाहता हूं कि आप ऐसा करिए कि पूरा आपका, मैं कांग्रेस पार्टी को ही नहीं, मैं सभी को यही समझाना चाहता हूं, जो इन चीजों को देखिए गलत क्या हो रहा है किसके साथ में, जिसके साथ गलत हो रहा है आप सही करिए। जब आप सही करना स्टार्ट कर देंगे जनता आपके साथ खड़ी हो जाएगी। तो जरूरत है आंगनबाड़ी बहनों की समस्याओं को हर एक राज्य में उठाने की, उनके मुद्दों को संसद भवन में उठाने की, इन चीजों को लेकर के, ताकि कुछ अच्छा हो सके, बहनों की सेवा नियमावलियां जो है वो बदली जा सके। तो यहां पर आप देख सकते हैं, और मैंने दिखाया था कि देखिए बहनों की आज धरने से मुख्यमंत्री को ललकार साथ आए हैं हेमंत सोरेन भाई, तो बहनों की वहां पर तबीयत बिगड़ रही थी। और आगे देख सकते हैं बहनें बोली हैं भैया आने में देर कर दी, इतना सुनते ही रो पड़े थे हेमंत सोरेन। तो ये सारी चीजें हमने कवरेज किया, आप लोग चाहें तो वीडियो 17 सितंबर का SUDhanshu PATEL चैनल पर देख सकते हैं। आगे कहना चाहूंगा 19 सितंबर को वीडियो डाला था धरने पर आंगनबाड़ी बहनों की सच्चाई, धरने पर बहनों की सच्ची हकीकत देखिए, मुख्यमंत्री रघुवर दास जी सुनिए बहनों की आवाज। लेकिन फिर भी 19 सितंबर के बाद भी रघुवर दास ने नहीं सुना, उसके बावजूद काफी समय तक धरना हमारा चलता रहा। ये आप देख सकते हैं जिसको 17,000 लोगों ने देखा था और 476 लोगों ने लाइक भी किया। उसके पहले वाला जो हेमंत सोरेन भाई का वीडियो था मैंने दिखाया था कि वो भी धरने पर आ रहे हैं, तब 32,910 लोगों ने देखा था, 688 लोगों ने लाइक किया। आगे कहना चाहूंगा एक वीडियो डाला था जो 23 सितंबर को, उसमें हमारी बहनें आज धरने पर ही जो है हमारी आंगनबाड़ी बहनों को मनानी पड़ी थी जिउतिया पूजा, पूजा भी बहनों ने अपने वहां पर धरने पर ही मनाई, कोई भी बहन घर पर नहीं गई।
तो खुद सोचिए कितनी मुश्किल से बहनों ने धरना किया और फिर भी जो रघुवर दास सरकार को दया नहीं आई, जरा भी उनके दिल पसीजा नहीं और बहनों की समस्याएं नहीं सुनी। आगे और देखते रहे अभी क्या निकल के आ रहा है। एक वीडियो था 43,986 लोगों ने देखा था, काफी बड़ी संख्या है, जिसे 1282 लोगों ने लाइक किया था। 127 लोग ऐसे थे डिसलाइक करने वाले जिनके अंदर ना तो दिल होता है ना कुछ होता है, उनके अंदर सिर्फ जलन होती है, वही लोग लाइक कर डिसलाइक करके चले गए। 24 सितंबर का वो वीडियो जहां पर हमारी बहनों पर लाठीचार्ज हुआ, मैंने उसको दिखाया। आज झारखंड सरकार ने पुलिस से बहनों पर करवाई निंदनीय कार्रवाई। वो उस लाठीचार्ज में हमारी बहनें घायल हुई थी, जिसका हमने कवरेज किया। 24 सितंबर को वीडियो डाला, वीडियो दिखाया, खुलकर के बहनों का सपोर्ट किया, बोला। और उसे भी अगर 127 लोग ऐसे हैं, सोच लीजिए यूट्यूब पर जो डिसलाइक करते हैं तो आप समझ जाते होंगे वो कौन से लोग होंगे। या तो वो यूनियन में कुछ ऐसे लोग होंगे जो खिलाफ के होंगे, जल रहे होंगे ये जो यूनियन धरना कर रहा होगा उनसे, या फिर हमसे ही जलने वाले हो सकते हैं, क्योंकि सच बोलना बहुत मुश्किल होता है। सच बोलते हैं अगर आप तो बहुत से लोगों को पसंद नहीं आता। वहीं पर सरकार में सत्ता में जो अधिकारी हैं वो भी नहीं जो पसंद करेंगे सुनना। साथ ही कहना चाहूंगा, या फिर कुछ यूट्यूबर हो सकते हैं जो हमारी सच्ची खबरों से उनको जलन होती है, वो चाहते हैं क्या सच चलने लगा और हमारा धंधा झूठ का जो वो चौपट हो गया। तो आप देख सकते हैं। आगे कहना चाहूंगा, एक अगला वीडियो जो हमने डाला था 25 सितंबर को, उसमें हमने दिखाया था आंगनबाड़ी बहनों सरकार और पुलिस से इन लाठियों का हिसाब लेने आ रहे हैं आपके पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन। और ये जब लाठीचार्ज हुआ था उसके बाद फिर से हेमंत सोरेन भाई आए थे उस चीज के बारे में, तो उन्होंने कहा था कि एक एक जो बहन के ऊपर जो लाठीचार्ज हुई है उसका मैं हिसाब लूंगा। तो उस वीडियो को 32,519 लोगों ने देखा, 473 लोगों ने लाइक किया। वहीं पर कहते हैं 37 लोग डिसलाइक करने वाले भी। तो यहां पर विरोध करना जरूरी है, लेकिन वो विरोध सही होना चाहिए। अब यहां पर जो मैं सच्चाई दिखाता हूं उसका भी अगर आप लोग विरोध करें, डिसलाइक करें वीडियो को, तो ये आपके अंदर एक अच्छी सोच नहीं कही जा सकती, क्योंकि हम कुछ अपने लिए नहीं, हम अपनी बहनों के लिए आवाज उठा रहे हैं और उसमें बहनों के दर्द को मैंने दिखाया, उन पर लाठीचार्ज हुआ, उसे भी अगर आप डिसलाइक करते तो फिर आप क्या दर्शा रहे हैं, आपकी सोच कैसी है, ये आप सोचें। मैं किसी चैनल पर जाकर के ना विजिट करता हूं कि भैया आपका मैं वीडियो डिसलाइक कर दूं, ऐसा मेरे अंदर भावनाएं नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ यूट्यूबर ऐसे अगर काम करते तो उनकी घटिया सोच है, इसे मैं समझाना चाहता हूं। आगे मैं आपसे कहना चाहता हूं, 28 सितंबर को वीडियो मैंने डाला था, उसमें दिखाया था कि आंगनबाड़ी धरने से आ रही बड़ी खबर, और बड़ी खबर कुछ ऐसी थी कि 46 दिन धरने पर बैठे रहने के बाद अचानक धरना कैंसिल करने की वजह क्या है, इस सब चीजों के बारे में हमने बताया। धरना दरअसल हमारा स्थगित किया गया था, आगे डेट बढ़ाई गई थी। वार्ता के लिए तो बुलाया गया, भाजपा सरकार ने बुलाया वार्ता के लिए, और फिर क्या मिला, झूठ मिला, आश्वासन मिला, और उसमें हमारा यूनियन साथ उनके नहीं खड़ा हुआ। दो बार वार्ता कराई गई, अंत में कुछ नहीं हुआ, वार्ताएं विफल नहीं। और क्योंकि जो बिकेगा उसे आप खरीद सकते हैं, जो यूनियन बिक ही नहीं सकता, जिसकी कोई कीमत नहीं लग सकती, तो उसको आप कैसे खरीद सकते हैं, कैसे उनको समझा सकते हैं। तो इन सब चीजों को लेकर के वार्ताएं हमेशा विफल नहीं, क्योंकि हमारे यूनियन बिकने वाले में से झारखंड में नहीं थे। तो ये एक कड़वी सच्चाई थी। 38,290 लोगों ने देखा था, 1163 लोगों ने लाइक किया था, 92 लोग ऐसे थे जो इसको भी डिसलाइक करके बैठे थे। आगे कहना चाहूंगा, ये वीडियो था रघुवर दास का। देख सकते हैं आप कि मानदेय के लिए छोटी सी खुशखबरी कुछ ऐसी थी कि मात्र 500 रुपए उन्होंने बढ़ाए थे, तो ये बहनों को छोटी सी खुशखबरी देना चाहते थे, लेकिन अभी तक वो पैसे उनके जेबों में नहीं आए होंगे, ये हम जानते हैं और हमारे वहां की बहनें भी जानती होंगी। तो यहीं पर कहना चाहूंगा, आगे आप देख सकते हैं एक और वीडियो हमने डाला था जो कि आपका 1 नवंबर को था और ये वीडियो बहुत ही अहम रोल अदा कर गया। इस वीडियो के जरिए बहनों ने विरोध किया कि आंगनबाड़ी बहनों ने भाजपा सरकार को वोट ना देने की शपथ ली है इसमें। और बहनों देखिए कई राज्यों से बड़ी खबरें इस वीडियो में है। तो ये 1 नवंबर का वीडियो sudhanshu patel, जितने भी वीडियो मैंने दिखा रहा हूं ये सब sudhanshu patel चैनल के हैं। ऑल इंडिया पर भी वीडियो यही सारे बहुत से वीडियो पड़े हैं, हमेशा मैं दोनों चैनलों पर वीडियो डालता रहता था। आगे कहना चाहूंगा, वहां पर बहनों ने सत्ता में जो है बाहर करने की कसम खाई थी कि हम भाजपा सरकार को बाहर खदेड़ेंगे यहां पर, क्योंकि हम चाहते हैं हमारी बहनों के साथ में जो गलत हुआ एक एक लाठीचार्ज का भी बदला लेंगे। साथ में मुख्य प्रधानमंत्री आ रहे थे, अब हम जनता में हैं, अब हम अपनी अगर मांगों को लेकर के उनके पास जा रहे हैं, समस्याओं को लेकर के, तो हमें रास्ते से पुलिस आए, सुरक्षा बल उठा करके जेल में डाल दे, ये कहां तक जाया जाए। तो ये सब कुछ हमारी बहनों ने वहां पर सोचा समझा, उनके साथ ये गलत हुआ, इस वजह से बहनों ने सत्ता से उखाड़ फेंका। अब मैं इस वीडियो के माध्यम से यह दिखाना चाह रहा हूं कि समूचे हिंदुस्तान को, जितने भी राज्य हैं वहां पर बैठे हुए सभी मुख्यमंत्री महोदय तक ये वीडियो जाए। मैं चाहता हूं वहां तक जाए, नहीं जाए तो आप लोग पहुंचाने की कोशिश करें कि अभी हमारा मकसद ये बिल्कुल नहीं रहता कि ये सरकार सत्ता में आए या वो सरकार। मैं यही चाहता हूं जो आप वादे करते हैं उनको आप पूरा करिए, अन्यथा भरोसा टूट रहा है और आप धोखा एक बार देंगे, दो बार देंगे, कब तक देंगे? लालच आप एक बार देंगे, दो बार देंगे, कब तक देंगे? क्योंकि आज नहीं तो कल उनको समझ में तो सब आ ही जाएगा कि आप 5 साल से यही कह रहे हैं कि मानदेय बढ़ जाएगा, मानदेय बढ़ जाएगा, लेकिन मानदेय कहां बढ़ रहा है ये मायने रखता है। जैसे उत्तर प्रदेश की बात ले लो, 1500 बढ़ाया भी गया 1.5-2 साल पहले, तो वो आज तक बहनों को मिला नहीं। अब बहनें क्या करें, क्या आप पर कितनी बार भरोसा करें? अगली बार वोट आएंगे, आप कहेंगे कि हम आपको राज्य कर्मचारी बना देंगे, नियमित कर देंगे, मानदेय की जगह तो है वेतन आपको देना स्टार्ट कर देंगे। अगर मान लीजिए योगी आदित्यनाथ जी कहते हैं, अन्य राज्यों के मुख्यमंत्री कहते हैं, तो क्या हमारी बहनें आप पर भरोसा कर लें? और कर लें तो किस बेस पर कर लें, किस आधार पर कर लें? तो इसका जवाब अपने दिल से पूछिए। हर जगह के मैं मुख्यमंत्रियों से यही कहना चाहूंगा। बाकी आप खुद समझदार हैं, आप समझिए। मैं यही चाहता हूं कि जो भी जहां है जैसे हैं, आप चाहते हैं सत्ता में बने रहना, तो कृपया झूठ की जो एक नींव है उस पर अपना मकान मत खड़ा करिए, ज्यादा दिन नहीं टिकेगा। जैसे हमारे ये भाजपा के जो मुख्यमंत्री रह चुके अभी रघुवर दास जी झारखंड में, जैसे इनका मकान ढह गया वैसे ही मकान अन्य अन्य राज्यों में ढहने के लिए जरा भी टाइम नहीं लगेगा। ये जितने भी वीडियो आपकी स्क्रीन पर मैं दिखा रहा हूं, ये सारे के सारे वीडियो हमारे वहां पर पड़े हुए हैं। अब यहां पर मैं दिखा दूं, ये आपके झारखंड के जो रघुवर दास जी थे, जिनको काफी सत्ता में काफी लोग इनके बारे में काफी सारी प्रतिक्रियाएं करते हैं गलत गलत तरीके से। अब वो सही भी है, इसी वजह से वो करते हैं, क्योंकि उनका कैरेक्टर ही कुछ ऐसा बन गया है। इन्होंने कई बार कहा कि जो है डिग्री वगैरह लेने से कुछ नहीं होता है और डिग्री वगैरह रखे हुए कोई फायदा ही नहीं है पढ़ लिख करके, शायद पता नहीं कैसे कैसे बयान दिए जिस पर जनता ने काफी सवाल उठाए। उससे भी बढ़कर के काफी चीजें लोगों के मन में आती रहती उठती रहती हैं। जनता यही उम्मीद करती है पढ़ा लिखा जो है अच्छा एक मुख्यमंत्री उनके सामने रखा जाए तो ज्यादा अच्छा होगा। वहीं पर आप जानते हैं ये एक इसलिए हमने दिखाया कि यहां पर बहनों ने अपना फर्ज पूरा किया एक मुख्यमंत्री चुनने में, सत्ता पलट करने में। अब बारी आती है उन मुख्यमंत्री जी की जो धरने में आकर के हेमंत सोरेन भाई कह गए थे कि आंगनबाड़ी बहनों के जो है चोट का मैं एक एक का बदला लूंगा और अगर कुछ बहन को कुछ भी हुआ तो मैं जो है ईंट से ईंट बजा दूंगा। तो ईंट से ईंट तो बच गई, वो आपके लिए बच गई, आपकी पार्टी सत्ता में आ गई। अब आपका फर्ज क्या बनता है, बहनों की ओर ध्यान देना। तो अब रघुवर दास और हेमंत सोरेन, रघुवर दास और हेमंत सोरेन ये करना और ये जीत गए वो हार गए, इन पर जो है चर्चा करने का विषय अब नहीं रहता। अब मुद्दा आता है इस चीज का कि अब आंगनबाड़ी बहनों की समस्याओं को माननीय हेमंत सोरेन जो मुख्यमंत्री नए बन रहे हैं झारखंड के, तो उनको अब ये देखना चाहिए। साथ में मैं पूरे समूचे कांग्रेस पार्टी को भी एक संदेश पहुंचाना चाहता हूं कि आपकी भी सरकार गिने चुने कुछ ही राज्यों में बची है। मैं बस यही कहना चाहूंगा, भरोसा जीतिए, दिल जीतिए, तभी कुछ होगा। जुमले भी मत मारिए। जैसे मैं देख रहा हूं मध्य प्रदेश में क्या, राजस्थान में, और राजस्थान में क्या चल रहा है। राजस्थान में हुआ और मध्य प्रदेश में यूं हुआ कि वहां पर जो कमलनाथ जी हैं, कमलनाथ जी ने क्या कहा कि नियमित कर देंगे और अभी तक बहनों को नियमित नहीं किया जा सका। तो ये उनकी समस्या, ये भी गलत है। आपने कहा है तो उसको करिए, नियमावलियों में संशोधन करिए, अपने राज्यों में उनका पैसा बढ़ाइए, कुछ तो उनके लिए अच्छा करिए ताकि वो आपके साथ खड़े हो सके। और अगर आप जिनके लिए कहते हैं और नहीं करते तो बाकी के लोग जो देखेंगे उनका भी भरोसा आपसे टूटता चला जाएगा। यही हुआ। अब बारी आती है भाजपा सरकार की, उनके लिए संदेश यही है कि आप झूठ के बुनियाद पर पुल बांधना छोड़ दीजिए, अब कुछ करिए और कुछ करने का समय है, अन्यथा सत्ता किसी की ब्याही नहीं होती। कहने का मतलब है कि हम आपके हैं और जिंदगी भर रहेंगे जीवन साथी बनके, ऐसा कुछ नहीं होता। आज नहीं तो कल जनता की आंखें खुल रही हैं, धीरे धीरे खुल रही हैं और उसके बाद में सत्ता पलट होती है। तो मैं यही चाहता हूं, अगर आप सत्ता में रहना चाहते हैं, कोई भी हो, ये पार्टी वो पार्टी, क्योंकि पार्टियों का सपोर्ट मैं नहीं करता, ना ही यहाँ पे प्रचार प्रसार। ये चैनल इसलिए है समस्याओं को उठाने के लिए। हमारे लिए सब पार्टियां बराबर हैं, बराबर बस इस नजरिए से कि जो सत्ता में है हम उसी से उम्मीद करेंगे, जो नहीं है और जो भी गलतियां कर रहा है उसका हम विरोध भी करेंगे। ऐसा नहीं है जो हो रहा है सत्ता में है तो हम उनका सपोर्ट करें। सपोर्ट गलत चीज का नहीं किया जा सकता, सपोर्ट हमेशा अच्छाई का किया जाता है। जो सरकार की गलत नीतियां उनका चैनल पर विरोध हुआ है, हमेशा से हुआ, ये आज ही नहीं और आगे भी होता रहेगा, क्योंकि ऑल इंडिया SUDHANSHU PATEL सच्चाई के लिए ही जाने जाते हैं। और आगे भी मैं चाहता हूं जब तक यहां पर नाम है तब तक सच्चाई के लिए रहना चाहिए, बदनाम होना ठीक नहीं। बाकी लोगों का क्या है वो तो बहुत कुछ कहते रहते हैं। आप खुद सोचिए, हमारी बहनें जब लाठियां खाती हैं उनका मैं अगर वीडियो दिखाता हूं तब भी लोग जो है डिसलाइक करते हैं। तो आप जानते हैं ऑल इंडिया पर भी कितने ज्यादा लोग जल रहे हैं, उसमें बहुत से यूट्यूबर हो सकते हैं, बहुत से जो है आपके अधिकारी लोग भी हो सकते हैं, क्योंकि आप जानते हैं शोषण का शिकंजा भी कम हो रहा है, बहनें जागरूक हो रही हैं तो पैसे की आमदनी भी उनकी कम हो रही है। तो मैं यही कहना चाहूंगा, ये वीडियो हमारा इसलिए है कि माननीय हेमंत सोरेन भाई को आंगनबाड़ी बहनों की ओर ध्यान देना चाहिए। और अन्य अन्य राज्यों की बहनों, अगर आपने वीडियो देखा है तो आपको अब समझ आ गया होगा कि अब करना क्या है, यही करना है हर एक राज्य में। और साथ ही साथ यही कहना चाहूंगा, संदेश को फैलाइए। आप कुछ नहीं करेंगे, संदेश अगर जाएगा तो शायद सरकार ही अपनी सोच और जो नीतियां गलत रहती हैं उनमें कुछ सुधार कर सके और बहनों की समस्याओं को देख सके। जो 1500 रुपए बढ़े हुए उत्तर प्रदेश में आज तक नहीं भुगतान हो पाया, वो अगर और भी लेट हुआ तो फिर इसको जो है बहनें बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी भी सत्ता से जाने में देर नहीं लगेगी। अभी फतेहपुर के न्यूज आई थी, वहां पर एक वीडियो वायरल हुआ था, गौशालाओं में बहुत परेशानी है, जितने भी गौशाला है बेचारी गाय तड़प रही है, वहां पर एक जो है जो कुत्ते वगैरह हैं वो गौशाला में जानवरों को खा रहे हैं। तो आप खुद सोचिए अब कैसी स्थिति है, दयनीय स्थिति। इसके बारे में मैं ज़्यादा चर्चा नहीं करने वाला, बस यही कहना चाहूँगा, देश देख रहा है, लोग देख रहे हैं, आज नहीं तो कल समझेंगे। आप धर्म के नाम पर, जाति के नाम पर, मजहब के नाम पर मंदिरों में पैसा इन्वेस्ट कर, ये सब कुछ करके आप जनता को बांट रहे हैं, शिक्षा को दूर कर रहे हैं और अशिक्षित लोग हो रहे हैं, रोजगार मिल नहीं रहा है, जीडीपी जो है देश की गिर रही है। ये सब कुछ कब तक देशवासी बर्दाश्त करें? पढ़ा लिखा इंसान इसको इग्नोर नहीं कर सकता। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। उम्मीद करता हूं वीडियो जरूर लंबा हो गया, लेकिन आपकी यादें जो हैं वो ताजा हो गई होंगी हमारे झारखंड की बहनों की मेहनत को देखते हुए कि उनके ऊपर कितना अत्याचार हुआ और 3-3 महीने तक, 2-2 महीने तक जो धरना 3 महीने शायद चला या 2 महीने, तो पूरा धरना मैंने कवरेज भी किया, आवाज भी उठाई गई सच्चाई को लेकर के। और मैं यही चाहता हूं कि आप सभी भाई बहन सपोर्ट भी करें ताकि मैं खुल करके और ज़्यादा आप लोगों के जो मुझे बल मिलेगा तो मैं खुल करके आवाज़ उठा सकूंगा और आगे तक आवाज़ जाएगी, जिसके लिए सिर्फ आपको लाइक के साथ में हमें सपोर्ट करना है, साथ ही शेयर करना है वीडियो को ताकि आवाज़ दूर तक जाए। ये आवाज़ यहीं तक नहीं रहनी चाहिए, हम और आप तक ये आवाज़ दूर तक जानी चाहिए। धन्यवाद दोस्तों।